दूर किसी जंगल में सभी पक्षी मिलजुल कर रहते थे। गर्मियों का मौसम था, इसलिए जंगल में भोजन की बहुत कमी हो गई थी। छोटी चिड़िया के पास कुछ दाने जमा थे। कई दिन तक छोटी चिड़िया अपने दोस्तों की सहायता करती रही और फिर एक दिन चिड़िया के पास से भी दाने खत्म हो गए और फिर पक्षी बहुत परेशान हो गए। वो सब दोस्त सूखे पेड़ पर बैठे हुए थे। जब मिट्ठू तोता अपने दोस्तों से कहता है,
हमें अपने अंदर का खौफ ख़त्म करना होगा। अब हमें जिंदा रहने के लिए भोजन लेने पड़ोसी जंगल की तरफ जाना होगा।
मिट्ठू के ऐसा कहते ही वो सब दूर हरे भरे जंगल की तरफ देखने लगते हैं। वहाँ के पेड़ हरे भरे हैं, जरूर वहाँ भोजन भी होगा।
वहाँ फल होंगे।
मगर भूल गए हो क्या, हम सब वहाँ क्यों नहीं जाते? वहाँ दुष्ट चील रहती है जो बहुत बेदर्दी से पक्षियों को मारकर खा जाती है।
अगर हम ऐसे ही डरते रहे तो हमारे बच्चों के दिलों में भी उस चील का खौफ बैठ जाएगा और फिर वहाँ ना हम जा सकेंगे और ना हमारे बच्चे।
चलो हमें जाना होगा, हमें भोजन के लिए चुनौती मोल लेना ही होगी। फिर वो सब दोस्त वहाँ से उड़ते हैं। उस जंगल में तो रंग बिरंगे फूल और फल थे। पक्षी बहुत खुश होते हैं और सब पक्षी स्वादिष्ट फल खाने लगते हैं। पक्षियों की आवाज़ सुनकर अपने घोंसले में सोई हुई चील भी जाग जाती है।
लंबे समय बाद मैंने पक्षियों की आवाज़ सुनी है। आज मुझे मांस मिलेगा। आज तो मेरी किस्मत ही जाग उठी।
फिर चील तेजी से अपने घोंसले से निकलती है और पीछे से जाकर एक बुलबुल को पकड़ लेती है। वो उसे मारकर खाने लगती है। ये देख दूसरे सारे पक्षी वहां से उड़कर थोड़ी दूर बैठ जाते हैं।
मिट्ठू और चिड़िया, ये सब तुम दोनों की वजह से हुआ है।
हाँ चिड़िया और मिट्ठू, तुम दोषी हो। हमने आपसे कहा था कि वहाँ जाना ठीक नहीं है।
मिट्ठू और चिड़िया चुप थे, वो खुद को कसूरवार समझ रहे थे। फिर वो सब वहाँ से चले जाते हैं। चिड़िया के सामने बुलबुल का खून बार बार आ रहा था। दूसरे दिन चिड़िया मिट्ठू के पास जाती है। मिट्ठू, अगर आज नहीं तो कभी नहीं। चलो हमें जाना होगा, हमें उस चील से मुकाबला करना होगा। कल उसने बुलबुल को मारा और अगर हमारे जंगल के पक्षियों को भोजन ना मिला तो सब मर जाएंगे।
यहाँ बैठकर भूख से मरने से कहीं अच्छा है मैं लड़ता हुआ मर जाऊं। मैं जालिम से लड़ूंगा।
फिर चिड़िया और मिट्ठू वहाँ से उड़ते हैं। चील अपने घोंसले में सोई हुई थी। मिट्ठू थोड़ी दूर एक पेड़ के पीछे छुप जाता है और चिड़िया एक पत्थर पर जाकर बैठ जाती है। और फिर जैसे ही मिट्ठू तोता चिड़िया को संकेत देता है, चिड़िया एक छोटा सा पत्थर चील की तरफ फेंकती है। चील की आंख खुल जाती है।
आज फिर आज फिर मुझे मांस मिलने वाला है।
चील की नज़र चिड़िया पर जाती है। चिड़िया भी पूरी तैयारी कर लेती है। मिट्ठू भी चौकन्ना हो जाता है। चील तेजी से चिड़िया की तरफ बढ़ती है, मगर जैसे ही चील चिड़िया के पास आती है, चिड़िया बड़े पत्थर के पीछे छुप जाती है और चील का सर पत्थर से टकराता है। चील गिरती है। मिट्ठू भी मैदान में आता है और छोटे पत्थर उठा उठा कर चील को मारने लगता है। चिड़िया भी एक कांटेदार शाख से चील पर हमला करती है। ऐसे मिट्ठू और चिड़िया दोनों मिलकर उस दुष्ट चील को उसके अंजाम तक पहुंचा देते हैं। फिर उस दिन के बाद सब पक्षी उस हरे भरे जंगल से फल खाते हैं। अब उन्हें कोई खौफ नहीं था। मिट्ठू और चिड़िया की बहादुरी देखकर कालू कौवा भी बहुत हैरान था।
चिड़िया और मिट्ठू, आपने सच कहा था, भूख से मरने से अच्छा है लड़ते हुए मर जाना। और अब हमारे बच्चे भी इस जंगल के मीठे मीठे फल खाएंगे।
प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि किसी भी मुसीबत में घबराने की बजाय हमें हिम्मत से काम लेना चाहिए। गर्मियों का मौसम था। चिड़िया अपने घर के बाहर बैठी हुई थी। मिट्ठू तोता वहाँ आ जाता है।
चिड़िया बहन, मैं तो हर रोज सूखा दाना खा खा कर थक गया हूँ, मुझसे और सूखा दाना नहीं खाया जाता।
मिट्ठू, हम पक्षी हैं, हम कोई इंसान थोड़ी हैं जो रोज तरह तरह के भोजन खाएंगे।
चिड़िया, अगर हम सब पक्षी मिलकर कोशिश करें तो हम भी कुछ नया कर सकते हैं।
वो कैसे मिट्ठू भैया?
मेरे घर के पास जो खुला मैदान है, हम वहाँ सब्जियाँ भी तो उगा सकते हैं और कुछ फल भी।
हम कर सकते हैं मिट्ठू भैया, हम सब मिलकर सब्जियाँ और फल उगाने की कोशिश करेंगे।
फिर सब पक्षी इकट्ठे होकर सलाह करते हैं। चिड़िया, बात तो ठीक है, मगर सब्जियों और फलों के बीज कहाँ से मिलेंगे? मेरे पास इसका उपाय है। मैं सारे बीज किसान की पत्नी से ले आती हूँ। उसने हमेशा हमारी मदद की है और वो आज भी मुझे बीज ज़रूर दे देगी। फिर चिड़िया मिट्ठू को साथ लेकर किसान की पत्नी के पास जाती है। छोटी चिड़िया, मेरे पास सब्जियों के बीज तो हैं, मगर ये काम मुश्किल है। क्या आप पक्षी इतनी मेहनत कर लोगे? माँ जी, हम करेंगे। हम मेहनत से अपनी सब्जियों की देखभाल करेंगे। हम भी कुछ नया करना चाहते हैं। तो फिर ये लो, ये भिंडी के बीज हैं और ये कुछ बीज कद्दू के हैं। ये रहे खीरे और ये बीज हैं करेले का। ऐसे किसान की पत्नी चिड़िया को मुख्तलिफ सब्जियों के बीज दे देती है। माँ जी, किसी फलदार पेड़ का बीज भी दे दे। ये लो मिट्ठू, इस पोटली में केले का बीज है। फिर चिड़िया और मिट्ठू किसान की पत्नी से सारे बीज लेकर खुशी खुशी वापस चले जाते हैं। सब पक्षी बहुत खुश थे। वो सब मिलकर सारे बीज जमीन में दबा देते हैं। कौवा और उसकी पत्नी नदी से पानी लाते हैं और बीज पर डालते हैं। वो सब शाम तक सारे बीज लगा देते हैं और फिर अपने अपने घरों को चले जाते हैं। दूसरे दिन कबूतर दौड़ा दौड़ा मिट्ठू के पास आता है।
मिट्ठू मिट्ठू जल्दी चलो, जाकर देखें हमारा खेत कैसा है।
हमारी सब्जियां उग आई होंगी। फिर मिट्ठू और कबूतर अपने बीजों को देखने खेत में चले जाते हैं। यहाँ तो कुछ भी नहीं है। मैंने सोचा था कि हमारी सब्जियां उग आई होंगी, मगर अब न जाने और कितने दिन हमें सूखा दाना ही खाना पड़ेगा। चिड़िया भी वहाँ आ जाती है। मिट्ठू, क्या हुआ है? आप रो क्यों रहे हो?
चिड़िया चिड़िया, अभी तक हमारे बोए हुए बीजों में से एक भी पौधा बाहर नहीं आया।
मिट्ठू भैया, अभी तो कल ही हमने बीज बोए हैं। अभी तो बहुत मेहनत करना होगी और फिर जाकर बीज उगेंगे। ऐसे चिड़िया अपने दोस्तों को साथ लेकर फिर से काम में लग जाती है। आज वो सब बेलचे से जमीन को नरम करते हैं। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर उनके खेत में सारी सब्जियां उग आती हैं। भिंडी के पौधों पर हरी हरी भिंडी लगी हुई थी।
और करेले की बेल पर बड़े बड़े करेले थे। खीरे तो बेल पर इतने लगे हुए थे कि बेल टूटने को थी। सब पक्षी बहुत खुश थे। वो देखो वो देखो, हमारे केले के पेड़ पर केले भी लग गए हैं। अब हम सब मिलकर मज़े करेंगे। आज मैं आप सबके लिए भिंडी बनाती हूँ और हम सब मिलकर मेरे घर में भिंडी खाएँगे। और मैं आज आप सबके लिए केले का शेक तैयार करूँगी। ऐसे वो सब पक्षी मेहनत से काम करते हैं और अपने लिए सब्ज़ियाँ और फल लगा लेते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि मेहनत और लगन से हम सारे काम आसानी से कर सकते हैं।